लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Chirag Paswan मेरे साथ हैं। चिराग, आप एक बहुत ही इमोशनल दौर से गुजर रहे हैं, लेकिन बिहार में चुनाव का माहौल है और आपकी पार्टी लड़ रही है चुनाव। हम तमाम राजनीतिक सवाल आपसे पूछेंगे। सबसे पहले मैं ये जानना चाहता हूँ कि Chirag Paswan अब प्रचार में कब से उतरेंगे, क्योंकि आप अपने पिताजी के क्रियाक्रम में लगे हैं। कब से आप पूर्ण रूप से प्रचार में उतरेंगे ज़मीन पर?
दो दिन के बाद, दो दिन का कार्य और बाकी है। जो विधि विधान है, आज नकबाल की रस्म थी और उसके बाद कल पिताजी को उनकी अस्थियों को लेकर अपने पैतृक गांव जाऊंगा और उसके बाद परसों पगड़बंदी की एक रस्म होती है और उसके बाद 21 तारीख से पूरी तरीके से जनता के बीच में।
ठीक है, अब तक जो चुनावी माहौल आप देख रहे हैं बिहार में, सब कुछ आप जानते हैं, सबसे ज़्यादा दिलचस्पी आपकी पार्टी की वजह से इस चुनाव में पैदा हो गई है, कैसे देख रहे हैं इस चुनाव को?
देखिए, चुनाव मुझे लगता है एक ऐतिहासिक चुनाव होगा ये। मुझे लगता है आने वाले दशकों तक इस चुनाव को कहीं ना कहीं पैरामीटर माना जाएगा, मापदंड के तौर पर उदाहरण इस चुनाव का दिया जाएगा। बट हाँ, चुनाव रोचक ज़रूर है, पर इसके परिणाम को लेकर मैं बहुत क्लियर हूँ। मौजूदा मुख्यमंत्री पुनः 10 नवंबर के बाद प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं रहेंगे, इसमें मुझे कहीं कोई दो राय नहीं है। और 10 नवंबर के बाद भाजपा के नेतृत्व में सही मायनों में एक डबल इंजन सरकार, जहां केंद्र में भाजपा के नेतृत्व में सरकार है, वैसे ही प्रदेश में भाजपा के नेतृत्व में भाजपा लोजपा सरकार बनेगी, इस बात पे भी मेरा पूरा विश्वास है।
लेकिन चिराग, मैं इसी बात पर तो आना चाह रहा था, आप कह रहे हैं ये बात, लेकिन BJP तो बार बार कह रही है कि nitish kumar ही हमारे मुख्यमंत्री पद के दावेदार हैं और गठबंधन इंटैक्ट है, नीतीश चेहरा है और नीतीश ही चेहरा रहेंगे। फिर जो आप बात कह रहे हैं वो बहुत अजीब सी लगती है।
भाई, संख्या भी आनी चाहिए ना, मुख्यमंत्री बनने के लिए संख्या आनी चाहिए। और आप सब क्षेत्र में घूम रहे हैं, दिल पे हाथ रख के बताइए मुझे, क्या आक्रोश नहीं है जनता के प्रति? मौजूदा मुख्यमंत्री को लेकर क्या नाराज़गी नहीं है? क्या जनता बदलाव नहीं चाह रही है? क्या वो पंद्रह साल के इनके शासन कुशासन जो भी इन्होंने किया, क्या उससे वो त्राही त्राही नहीं कर रही है? तो जब इनके पास संख्या ही नहीं आएगी तो कैसे मुख्यमंत्री बनेंगे? और अगर संख्या कम आती है, मैंने सुना सुशील मोदी जी का वो बयान जिसमें निरंतरता में उन्होंने कई बार रिपीट किया, मुख्यमंत्री ने कहा भी कि भाई और क्लियर कर दीजिए, उसके बाद भी उन्होंने क्लियर किया कि संख्या कितनी भी हो मुख्यमंत्री यही होंगे, संख्या कितनी भी हो, पर संख्या इतनी भी कम नहीं हो सकती ना कि अगर आपका खाता ही ना खुले या आप दहाई का आंकड़ा ही अगर आप पार ना कर पाएँ।
आप jdu के लिए कह रहे हैं कि दहाई का आंकड़ा भी jdu पार नहीं कर पाएगी।
बिल्कुल, मैं पूरे विश्वास के साथ कह रहा हूँ।
तो जो बात Chirag Paswan कह रहे हैं या समझ रहे हैं कि आक्रोश nitish kumar को लेकर के मुख्यमंत्री नहीं बनेंगे, ये बात BJP क्यों नहीं समझ रही? BJP के नेता क्यों नहीं समझ रहे?
मैं समझ रहा हूँ एक चीज़, क्योंकि मुझे अभी लंबा राजनीतिक भविष्य है मेरा, चालीस साल पचास साल की राजनीति मुझे अभी आगे करनी है। मैंने ये चीज़ सीखी है कि एक बार जिसके साथ आपने साथ देने का वादा किया, परिस्थिति कैसी भी हो, मुख्यमंत्री भले आज कितने ही मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं, उनकी लोकप्रियता समाप्त हो गई हो, आक्रोश जनता में उनको लेकर, पर भाजपा ने उनका साथ नहीं छोड़ा, ये सीखने वाली बात है। ये होता है कि जब आपने किसी का साथ दिया, भले वो बुरे दौर से गुजर रहा हो, आप उनका हाथ पकड़कर आप चल रहे हो। मुझे लगता है मुख्यमंत्री जी को रोज़ भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का धन्यवाद करना चाहिए कि इतने कठिन दौर में भी भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने उनका साथ नहीं छोड़ा, ना सिर्फ साथ नहीं छोड़ा बल्कि रोज़ उनको प्रमाण भी देते हैं कि वो भाजपा की वो चिराग के विरोध में है, कि उनका चिराग से कुछ लेना देना नहीं, रोज़ इस बात को प्रमाणित
चिराग को ये सब देखकर कैसा लगता है?
मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं मैं ईमानदारी से बोल रहा हूँ, नेगेटिव पॉलिटिक्स का मैं कभी पक्षधर रहा नहीं, नकारात्मक राजनीति मैं करता नहीं, सकारात्मक मेरा एक Bihar first Bihari first vision document है, उसी को लेकर मैं जनता के बीच में, मैं मुख्यमंत्री जी की तरह पिछले पंद्रह साल को दिखाकर अपनी लकीर बड़ी नहीं करूँगा, मैं अपनी लकीर को इतनी बड़ी करना चाहता हूँ कि भविष्य में, पर हाँ, जो आपने कहा कि उसको देखकर आपको कैसा लगता है, दुख ज़रूर होता है मुझे। मेरे पापा के बारे में जिस तरीके के शब्दों का प्रयोग, ये वही नेता हैं, ये वही उनके सहयोगी हैं, मैं भाजपा की बात कर रहा हूँ, जो अभी कुछ दिनों पहले तक मंत्रिमंडल में उनके साथी थे, उनके सहयोगी थे। किसी को संतुष्ट करने के लिए, और आप कीजिए संतुष्ट, मेरी तरफ से पूरी स्वतंत्रता, आप गठबंधन धर्म निभाइए, धर्म संकट में मत पड़िए। Chirag Paswan को जितना कुछ बोलना है आप बोलिए, पर कम से कम शब्दों का चयन ठीक कीजिए।
किनकी बात आप कह रहे हैं?
नहीं, मैं तमाम नेताओं की जो वोट कटवा का इस्तेमाल कर रहे हैं शब्द का, ये आप उस नेता की पार्टी के लिए कह रहे हैं जो अभी कुछ दिनों पहले तक आपके सहयोगी थे, अभी कुछ दिन भी नहीं बीते, वो यादें ताज़ा हैं, रिफ़्रेश करेंगे तो ट्वीट के पेजेस में वो फ्रंट पेज पे आपको वो ट्वीट्स दिखेंगे जो उन्होंने टैग किए हैं मुझे या पापा को, जिसमें पापा के बारे में इतनी अच्छी बातें कह रहे हैं, और आज उन्हीं की बनाई पार्टी को।
आप कह रहे हैं कि BJP ने जो, BJP नेताओं ने जो LJP को वोट कटवा कहा, वो Ram Vilas Paswan जी का अपमान है।
बिल्कुल अपमान है, खुश तो नहीं होंगे ना पापा ये सुन के। देखिए, पार्टी के लिए हर कोई इमोशनल होता है, मैं तो बहुत इमोशनल हूँ। पापा ने हमेशा बताया कि पार्टी आपकी माँ की तरह होती है, और कोई अगर आपकी माँ को अगर इस तरीके से बोले आपको दुख होगा, और एक ऐसे समय में बोले जब पापा का निधन अभी हुआ है, ऐसी क्या मजबूरी। भाई मैं नहीं लगा रहा प्रधानमंत्री जी की तस्वीर, मैं नहीं कह रहा कुछ, पर ऐसा भी क्या मुख्यमंत्री जी को संतुष्ट करना कि आप शब्दों की मर्यादा ही आप भूल जाएं।
लेकिन आप कह रहे हैं ना कि प्रधानमंत्री आपके राम हैं, वो आपके हृदय में हैं, आप उनके हनुमान हैं, क्या क्या कहा आपने एक बार बताइए।
तो मेरी आस्था को, मेरी आस्था को कौन रोक सकता है? मैं हूं उनका हनुमान, मेरे दिल में बसते हैं। और मैंने कहा कि प्रधानमंत्री जी की तस्वीर उनको साथ में लगाने की ज़रूरत है, मुख्यमंत्री जी को साथ में लगाने की ज़रूरत है। क्यों? क्योंकि उनसे उनके दिल का रिश्ता नहीं है, उनके विचार नहीं मिलते।
तो जब ये बात आप कहते हैं, इसी बात से तो BJP नेताओं को लगता है कि ये बात वोटरों तक पहुंचेगी, वोटर कंफ्यूज होंगे, वोट कटेगा, तो जाहिर सी बात उनका वोट कटेगा, वो आपको वोट कटवा कहेंगे।
तो बताइए ना, दो चीज़ मुझे बताइए, एक ऐसा व्यक्ति जो मेरे ज़िंदगी के, मुझे नहीं लगता इससे ज़्यादा कठिन दौर मेरे जीवन में कभी और आएगा, जो व्यक्ति मेरे साथ दिन रात खड़े रहे। पापा जब अस्पताल में थे कोई नहीं था मेरे साथ, मुख्यमंत्री को तो उनकी तबीयत की जानकारी तक नहीं थी। उस वक्त यही प्रधानमंत्री थे जो दिन में दो दो बार मुझे फ़ोन करते थे।
पापा की अंतिम यात्रा में जिस तरीके से प्रधानमंत्री जी ने उनको सम्मान दिया, जयप्रकाश जी के बाद दूसरे ही ऐसे नेता हैं जिनको इस तरीके का मिलिट्री ऑनर मिला। तो मैं क्या जस्ट because कि मैंने अपनी राह अलग कर ली, क्या मैं प्रधानमंत्री जी के खिलाफ हो जाऊँ? क्या मैं भूल जाऊँ वो सारी बातें जो उन्होंने मुझे फ़ोन कर कर के मेरे हिम्मत बांधने के लिए मेरे कंधे पर इतनी देर तक हाथ रखकर मुझे गले लगाकर जो उन्होंने मुझे हौसला दिया, मैं ये सारी बातें भूल जाऊँ? और क्या चाहते हैं भारतीय जनता पार्टी के नेता कि मुख्यमंत्री जी का दबाव इतना है कि मैं हमारे प्रधानमंत्री की आलोचना करने लग जाऊँ? मैं तो चाहता हूँ कि भैया विपक्ष के लोग भी मेरे प्रधानमंत्री की तारीफ़ करें, और यहाँ पे ये लोग चाहते हैं कि मैं अपने ही प्रधानमंत्री की बुराई करूँ। क्यों करूँ मैं? और जहाँ तक रही उनका नाम लेने की, कौन ले रहा आप मुझे बताइए ना, कहाँ लगी उनकी तस्वीर? मेरा मैनिफेस्टो अभी मैं कल परसों में रिलीज़ करूँगा, कहाँ है उनकी तस्वीर? मेरे कौन से होर्डिंग बैनर पोस्टर कहाँ पर है?
कोई कोई नेता आपके जो है वो नारा भी लगा रहे हैं और फोटो भी लगा रहे हैं, इसलिए बार बार यह विवाद आ रहा
नहीं, फ़ोटो नहीं लग रही है। फ़ोटो आप मुझे प्रमाणित कर दीजिए, मैं तुरंत उसके ऊपर कार्रवाई करूँगा। फ़ोटो कहीं नहीं लग रही। एक फ़ोटो मेरे सामने भी आई थी, उसकी मैंने जांच करवाई, वो फेक थी, उसको मैंने टेस्ट मैंने करवा हाँ, वहीं किसी एक उम्मीदवार की आई थी, वो मैंने टेस्ट करवा ली थी, वो फेक थी।
है। गया के उम्मीदवार की बात आप कर रहे हैं।
बट उसके बाद भी मैं बोलता हूँ, मैं आप ही को नहीं, मैं भाजपा के भी नेताओं को बोलता हूँ, मेरे लिए संभव नहीं है, मैं 143 सीटों पर चुनाव लड़ रहा हूँ। हो सकता है किसी प्रखंड में कोई ऐसा होर्डिंग लग गया हो, किसी पंचायत में कोई ऐसी, मैं इसी की बात कर रहा हूँ, मैं इसी की बात कर रहा हूँ, इसको आप भी चेक करवा लीजिए, ये फेक है, ये ओरिजिनल नहीं है, मैं इसी की बात कर रहा हूँ।
देखिए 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 चिराग, ये रेणुका देवी जी की ये तस्वीर, और अगर कोई आपका उम्मीदवार पीएम की फोटो लगाएगा आप कार्रवाई करेंगे।
कोई भी अगर लगा रहा है भाई मैं कर लूँगा कार्रवाई। अगर इतनी ही नाराज़गी है, लोग अगर इतना ही चाहते हैं, मेरी तो समझ के परे ये अजीब परिस्थिति है जहाँ देश के लोगों को प्रधानमंत्री जी का गुणगान गाते नहीं थकना चाहिए, यहाँ मुख्यमंत्री ने ऐसी परिस्थिति पैदा कर दी है कि प्रधानमंत्री जी के
प्रधानमंत्री जी से आपकी क्या अपेक्षा है? आपने कहा कि प्रधानमंत्री ने एक दोस्त, माफ़ कीजिए, एक पासवान जी के एक साथी थे, वो एक साथी का फ़र्ज़ उन्होंने निभाया और साथी के बेटे के साथ खड़े रहे एक सबसे अहम वक्त में।
नहीं, नहीं, बिल्कुल व्यक्तिगत संबंध होते हैं,
आपने इसको याद किया है और राजनीति से ऊपर उठ करके इसको रिकॉल कर रहे हैं, ये बड़ी अहम बात है।
बिल्कुल।
लेकिन प्रधानमंत्री से आपकी अब क्या अपेक्षा है जब आपके साथ आपके पिता का साथ नहीं है, क्या अपेक्षा है?
भाई भाई मेरी कोई अपेक्षा नहीं है। और बल्कि आपके माध्यम से पता है, मैं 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 प्रधानमंत्री जी को, मैं तो खैर बहुत छोटा आदमी हूँ कि मैं प्रधानमंत्री जी को किसी बात के लिए मैं बोलूँ, पर मैं भाजपा के तमाम नेताओं को, सबको मैं अपनी तरफ से मैं स्वतंत्र करना चाहता हूँ कि आप खुलकर Chirag Paswan का विरोध कीजिए। आप प्रधान, आप मुख्यमंत्री जी को संतुष्ट करने के लिए जितना आपको बोलने की ज़रूरत है, बस शब्दों की मर्यादा ज़रूर रखिएगा। दुख होता है मुझे, पापा की बनाई हुई पार्टी है, मेरे बारे में तो आप व्यक्तिगत भी बोलेंगे कमेंट, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, पर मेरी पार्टी को लेकर मैं हूँ इमोशनल, पापा को लेकर तो इस समय तो बहुत ज़्यादा हूँ। उनके और पार्टी के बारे में कुछ नहीं, मेरी नीतियों का विरोध कीजिए। बोले कि बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट सबसे खराब विजन डॉक्यूमेंट है। बोले कि Chirag Paswan अमर्यादित व्यक्ति है, Chirag Paswan के अंदर संस्कार नहीं है। मेरे ऊपर जितनी टिप्पणी आपको करनी है आप कीजिए, मेरे ऊपर जितना मेरा विरोध करना, और मैं सीरियसली बोल रहा हूँ, प्रधानमंत्री जी किसी धर्म संकट में नहीं रहे, उनकी अभी रैली होने वाली है और मुख्यमंत्री जी को संतुष्ट करने के लिए मेरे प्रधानमंत्री को अगर उन, उस मन से भी, मैं तो खैर बहुत छोटा आदमी हूँ, क्यों प्रधानमंत्री जी मेरा नाम लेंगे, बट अगर मुख्यमंत्री जी को संतुष्ट करने के लिए अगर मेरा नाम लेकर मेरा विरोध करने की भी ज़रूरत है तो उस विरोध को भी दर्ज कराएं ताकि मुख्यमंत्री जी संतुष्ट रहें।
तो लेकिन अगर प्रचार अच्छा हुआ BJP और jdu का, मुख्यमंत्री जी के लिए प्रधानमंत्री ने अपील की, तो फिर आप जो कोशिश कर रहे हैं मुख्यमंत्री बदलने की वो तो कामयाब नहीं होगी।
भाई जनता को डिसाइड करने दीजिए ना, हम लोग क्यों जनता की बुद्धि विवेक को चुनौती दे रहे हैं।
आप पूरे कॉन्फिडेंट हैं,
200% कॉन्फिडेंट हूँ। मेरी राह गलत है क्या बताइए? क्या मुख्यमंत्री की नाराज़गी नहीं है? क्या आक्रोश नहीं है? क्या कोरोना में उनको जितना करना चाहिए था उन्होंने किया? क्या उनका ये कहना कि आज भी यहाँ पे अस्पताल नहीं है, ये जिम्मेदारी किसकी है? मुख्यमंत्री तो आप हैं।
लेकिन आप 143 सीटों पर लड़ रहे हैं चिराग, आप अपने अपने से तो आप सरकार बनाने नहीं जा रहे हैं और आप जिनके साथ लेने की बात कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि ये हमारे साथ नहीं है, तो ये कैसी दोस्ती
चुनाव के बाद देखते हैं ना भाई, चुनाव के बाद देखते हैं ना, भाजपा के नेता से कहलवा दीजिए ना, फिर बोल दीजिए कि परिस्थिति कुछ भी हो, चुनाव के बाद अगर भाजपा और जदयू के अगर आंकड़े नहीं होते हैं, सरकार अगर उनकी नहीं बनती है तो वो Chirag Paswan की पार्टी के विधायकों का समर्थन नहीं लेंगे, बोल दीजिए, फिर मेरी भी लाइन क्लियर हो जाएगी, फिर मैं भी सोचूंगा।
क्या?
और मैं वैसे भी, मैं कहाँ भाजपा के भरोसे में जा रहा हूँ? मैं चाहता हूँ कि भाजपा लोजपा सरकार बने, भाजपा के नेतृत्व में बने, पर मैं लड़ाई तो अपनी अलग लड़ रहा हूँ ना। मैं भाजपा के नेताओं से कोई अपेक्षा नहीं रख रहा, मैं किसी से नहीं रख रहा। मैं रणभूमि में, और पापा बोलते हैं इस बात को कि शेर का बच्चा होगा तो अकेला जंगल चीर कर आएगा, गीदड़ होगा तो वहीं पे मारा जाएगा। शेर का बच्चा हूँ, जंगल चीरने निकला हूँ, चीर के ही आऊँगा।
एक आखिरी में दो तीन सवाल और चिराग, ये बताइए कि आप कुछ BJP उम्मीदवारों का समर्थन कर रहे हैं खुलकर, जैसे जमुई श्रेयसी सिंह है, आपने ट्वीट किया,
मैं कुछ का नहीं, मैं सबका कर रहा हूँ, सिर्फ सारे, और एक एक करके मैं सब, हाँ, सिर्फ पांच ऐसी सीटें हैं, उन पांच सीटों को छोड़कर, और वो पांच सीटें ऐसी हैं जहाँ पे मेरी मजबूरी थी, मेरे पार्टी के वरिष्ठ नेता, पुराने साथी तैयारी कर रखी है उन्होंने, उनको लड़ाना मेरी मजबूरी थी।
सारे BJP उम्मीदवारों का, लेकिन कुछ के खिलाफ आप लड़ भी रहे हैं,
दो तो मेरे सिटिंग ही हैं, गोविंदगंज से हम राजू तिवारी जी हों या लालगंज से राजकुमार शाह जी हों, तो वहाँ पे मेरी मजबूरी ज़रूर थी। वहाँ पर छोड़कर हर एक भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशियों को जिताने में लोक जनशक्ति पार्टी का हर एक कार्यकर्ता एड़ी चोटी का जोर लगाएगा।
केवल श्रेयसी सिंह नहीं, सभी उम्मीदवार।
सभी उम्मीदवार, श्रेयसी तो मेरी छोटी बहन है, उनसे तो मेरे पारिवारिक व्यक्तिगत संबंध बहुत अच्छे हैं, इसलिए पहला ट्वीट मैंने उन्हीं के नाम से किया। बट इसके बाद आप निरंतरता में रोज़ ट्वीट देखेंगे जो भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशियों के समर्थन में। अब क्या समर्थन भी नहीं दूँ क्या, इस पर भी नाराज़गी होगी? हाँ, मेरे समर्थन से भी ऐतराज़ होगा, क्या करूँ मैं?
ठीक है चिराग, एक चीज़ ये बताइए कि BJP के बड़े नेता ये कह रहे हैं कि आप तो कह रहे हैं कि नीतीश जी की नीतियों को लेकर के आप खिलाफ हैं नीतीश के चेहरे के, लेकिन वो कह रहे हैं कि आप टिकटों की बात कर रहे थे और टिकटों की संख्या पर बात नहीं बनी, इसलिए आपने राह जुदा किया।
नहीं, मुझे लगता है कि शायद आप कल आदरणीय गृह मंत्री जी के परिप्रेक्ष्य में सवाल पूछ रहे हैं।
जी बिल्कुल।
आ, उन्होंने इस बात को कहा कि चिराग खुद गठबंधन से अलग हुए, बिल्कुल ठीक कहा उन्होंने, मैं खुद गठबंधन से मैं अलग हुआ हूँ क्योंकि मैं निरंतर ये चाहता था कि बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट को विजन डॉक्यूमेंट विजन डॉक्यूमेंट को कॉमन मिनिमम प्रोग्राम में जोड़ा जाए, साझा न्यूनतम कार्यक्रम का उसको हिस्सा बनाया जाए। जिस दिन माननीय मुख्यमंत्री ने सात निश्चय पार्ट टू की घोषणा कर दी, उसके अगले दिन ही हम लोगों ने गठबंधन से अलग होने की भी घोषणा कर दी। तो बिल्कुल ठीक कहा गृह मंत्री जी ने कि अलग होने का फैसला मेरा था, क्योंकि मुझे पता था कि अब वो परि अब वो परिस्थिति नहीं बनेगी जहाँ पे हम लोग गठबंधन में एक साथ रहें, क्योंकि मैं अपने विजन डॉक्यूमेंट से मैं अलग नहीं हो सकता। गृह मंत्री जी ने कहा कि मेरे अलग होने से आ, उनको दुख है, मैं उनकी इस भावना का मैं सम्मान करता हूँ।
लेकिन वो बात ये कह रहे हैं कि ये नीतियों का विषय नहीं, ये सीटों की संख्या का विषय था।
नहीं, ये नीतियों का ही विषय था और उन्होंने कहीं पे इस बात को इतनी प्रमुखता से नहीं बोला कि नहीं सिर्फ संख्या की वजह से ही बातें अड़ी हैं या बातें अटकी हैं। और देखिए वो बहुत बड़े हैं मुझसे, मैं उनकी किसी भी बात को आ, मैं काटना नहीं चाहूँगा। अगर उन्होंने जो भी बातें कही हैं मेरे सर आंखों पर, मैं मानता हूँ उसको।
चिराग, आप बार बार कहते हैं कि jdu की नीतियों से आपको दिक्कत है, क्या हैं वो नीतियां, आप जरा स्पष्ट करेंगे? क्योंकि कुछ दिनों पहले तक तो सब कुछ ठीक था, लोकसभा चुनाव तक सब कुछ ठीक।
नहीं था, नहीं था भाई, बिल्कुल ठीक नहीं था ये टकराव। देखिए पहले तो मैं मुख्यमंत्री जी के साथ कभी था ही नहीं। 2004 का लोकसभा देखें, 2005 का विधानसभा देखें, 2009 का लोकसभा देखें, 2010 का विधानसभा देखें, 2014 का लोकसभा, 2015 का विधानसभा, 2019 की लोकसभा, बस हाँ 2019 की लोकसभा में मैं उनके साथ था। क्यों? क्योंकि 2017 में मजबूरीवश वो गठबंधन का हिस्सा बन गए थे, मेरे पास विकल्प नहीं था क्योंकि लोकसभा के चुनाव सर पर थे। और पापा इस नेचर के हमेशा रहे हैं कि वो गठबंधन में हमेशा ईमानदार रहे हैं। उन दिनों मेरी पापा से लंबी बातचीत होती थी और मैंने कहा कि मैं तो मुख्यमंत्री जी के खिलाफ मैंने राजनीतिक शुरुआत की, आप मेरे शुरू के दिनों के भाषण सुन लीजिए इन्हीं के खिलाफ। और उस वक्त भी आ, मैं आपको बताता हूँ भाई कि मेरे पास विकल्प था, एक तरफ जब प्रधानमंत्री को चुनना था 2014 में या दूसरी तरफ मुख्यमंत्री को चुनना था, उस वक्त भी मैंने प्रधानमंत्री को चुना था। यही मुख्यमंत्री उस वक्त प्रधानमंत्री जी का हाथ।
चेहरे से दिक्कत है या नीतियों से दिक्कत है? और है तो संक्षेप में बताइए क्या, क्योंकि ये सुनेगा वोटर जो तय करेगा कि चिराग सही बोल रहे हैं या नहीं।
सिर्फ नीतियों से नहीं, सिर्फ सिर्फ नीतियों से मुझे दिक्कत है, चेहरे से नहीं है। व्यक्तिगत तौर पर मैं आज भी उनका बहुत सम्मान करता हूँ, मिलेंगे सामने तो पाँव छूकर बात करूँगा।
क्या है, क्या है वो नीतियां जिसका आप विरोध कर रहे हैं?
सात निश्चय भाई, बिहार के विकास, आप नली गली नहीं सुनिए,
तो वो निश्चय कर रहे हैं, निश्चय करने दीजिए, उसमें विरोध क्यों करना है?
नहीं तो वो करें अपना निश्चय, पर वो निश्चय बिहार के विकास के लिए होना चाहिए ना, उनका व्यक्तिगत निश्चय नहीं होना चाहिए। और ये वो निश्चय है जो महागठबंधन की सरकार में उन्होंने बनाया था, जनता दल यूनाइटेड और कांग्रेस 2015 में, उसी को रिपीट नहीं कर रहे, उसको पहले तो इन्होंने कंटिन्यू किया 2017 से लेकर 2009 तक।
उसी को रिपीट कर रहे हैं।
क्या बदला उप मुख्यमंत्री के अलावा प्रदेश में क्या बदला? आज आप बोलते हैं कि भैया जंगल राज था उस वक्त, तो जब आप उनके साथ गए थे तो जो नीति आपने उन जंगल राज के साथियों के साथ आपने उस वक्त रखी थी, आज भी आपने वही नीति रखी। और ईमानदारी से मुझे बताइए, आप पूरा प्रदेश आपने घूमा है, क्या सिर्फ नली गली बनाने से बिहार का विकास हो जाएगा? IT jobs की बात कौन करेगा? जॉब्स क्रिएशन की बात कौन करेगा? मुख्यमंत्री ने तो हाथ खड़े कर दिए कि भैया लैंडलॉक इलाका है हमारा, रोजगार यहाँ पे हम लोग नहीं दे सकते, उद्योग नहीं आ सकते, पर पंजाब में आ सकते हैं, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश में आ सकते हैं। क्या बाढ़ का पानी को हर घर तक पहुँचा देना आप नल जल योजना का हिस्सा मानते हैं? आप इन चीज़ों पे कब काम करेंगे? बाढ़ पे, सुखाड़ पे, नदियों की जोड़ने की योजना पर
अगर नीतीश नाकाम है तो क्या सुशील मोदी भी नाकाम है? क्या jdu नाकाम है तो क्या BJP भी नाकाम है?
नेतृत्व जो करता है, और ख़ासतौर पर नेतृत्व अगर मेरे मौजूदा मुख्यमंत्री nitish kumar जी जैसा हो, आपको भी पता है कि वो तो अपने नेताओं की नहीं सुनते। अफसरशाही जिस तरीके से इनके कार्यकाल में हावी है, जिस तरीके से ये सिर्फ अधिकारियों के माध्यम से ये काम करते हैं, इनके तो मुझे नेता कितनी बार बोलते हैं कि भैया मीडिया के माध्यम से तो हमको पता चलता है कि सरकार ने नीतिगत फैसला लिया।
आखिरी में तेजस्वी जो चुनौती पेश कर रहे हैं वो भी मुख्यमंत्री पद के दावेदार हैं, प्रमुख विपक्षी गठबंधन के, कैसे देख रहे हैं आप उनकी लड़ाई को और उनके वादों को, जो वो वादे कर रहे हैं, दस लाख नौकरियां?
मैं मैं ईमानदारी से मैं उनको अभी बहुत ज़्यादा ना मैं फॉलो कर रहा हूँ ना मैं ऑब्जर्व कर रहा हूँ।
और मेरी लड़ाई अभी मेरे मुख्यमंत्री से है, मेरा पूरा ध्यान केंद्रित उस तरफ है और मैं दूसरों की स्ट्रेंथ वीकनेसेस पे वर्क करने से ज़्यादा अपनी वीकनेस पे काम कर रहा हूँ। मेरा बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट ज़्यादा मजबूती से जनता तक पहुँचे, स्पष्ट तरीके से पहुँचे कि मेरा विरोध क्यों है, कारण क्या है नेतृत्व बदलाव और क्यों होना चाहिए नेतृत्व में बदलाव, क्यों ये मौजूदा मुख्यमंत्री पुनः दोबारा कभी बिहार के मुख्यमंत्री नहीं बनने चाहिए, ये बातें जनता तक पहुँचाना।
क्या Chirag Paswan खुद को मुख्यमंत्री के दावेदार मानते हैं? क्या अगर परिस्थिति बनी आप
बिल्कुल भी नहीं भाई, थैंक यू सो मच, आपने सवाल पूछ लिया। लोग यही बोलते हैं कि अति महत्वाकांक्षी हो गया है चिराग, इसीलिए यह निर्णय लिया है और मेरी व्यक्तिगत महत्वाकांक्षा है, बिल्कुल भी नहीं। मेरा संकल्प है और मैंने हमेशा, हम लोगों ने प्रीपोल अलायंस किया और मैं आज ही बोलता हूँ, दस तारीख को पुनः मुझसे पूछेगा, मेरा लक्ष्य सिर्फ एक है कि भाजपा के नेतृत्व में भाजपा लोजपा सरकार दस नवंबर के बाद बने, बस।
स्थिति बनी अगर BJP jdu आपको लेने को राजी नहीं हुई और स्थिति बनी, क्या आप कांग्रेस और rjd के साथ जा
नहीं, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। और अगर नीतीश जी के नेतृत्व में अगर कोई सरकार बनती है तो मैं राज्य में विपक्ष में बैठना पसंद करूंगा, पर नीतीश जी का समर्थन नहीं करूंगा।
ठीक है चिराग, शुभकामनाएं हमारी आपको और तमाम सवालों पर बात करने के लिए शुक्रिया। Chirag Paswan एबीपी न्यूज़ से बात करते हुए बड़ी बात ये बता कही है उन्होंने कि BJP नेता जो वोटकटवा कह रहे हैं LJP को, ये अपमान है Ram Vilas Paswan का, बड़ा हमला Chirag Paswan का। लेकिन उसी के साथ Chirag Paswan ये भी कह रहे हैं कि वो प्रधानमंत्री मोदी के हनुमान हैं और BJP के प्रत्याशियों का वो समर्थन कर रहे हैं और 10 नवंबर को BJP LJP की सरकार बनेगी। जाहिर है ये सब कुछ बहुत ही रोचक, बहुत ही दिलचस्प है। अब क्या होगा, आखिरी तस्वीर क्या होगी, इसके लिए नतीजों का इंतजार करना होगा। कैमरा पर्सन अजय तिवारी के साथ जैनेन्द्र, ABP news, Patna.
ABP news आपको रखे आगे।